तो hello my dear students and welcome again to Dream Classes. और आज क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग वर्ग फाइंड द स्क्वायर काउंट करने वाले हैं, वो भी बिना पेन और बिना पेपर के। जी हाँ, बिना पेन और बिना पेपर का आज हम लोग वर्ग ज्ञात करने वाले हैं, स्क्वायर ज्ञात करने वाले हैं। और हाँ, सिर्फ इतना ही नहीं, कुछ और भी स्पेशल हम आपके लिए करने वाले हैं आज के क्लास में। बहुत ही स्पेशल, बहुत ही शानदार क्लास होने वाला है आज हमारा। जल्दी जल्दी से लाइव आ जाइए। हम बढ़िया हैं, आप लोग कैसे हैं? सभी लोग रेडी? चलिए शुरुआत करते हैं। फाइंड द स्क्वायर. आज हम दो अंक वाली संख्या का वर्ग पहले ज्ञात करेंगे, उसके बाद कुछ नए नए टॉपिक्स आज हम लोग सीखेंगे, ठीक है। आज हम दो अंक वाली संख्या का वर्ग ज्ञात करेंगे। यहां पर हेडिंग बनाते हैं, दो अंक वाली, दो अंक वाली संख्या। अभी दो अंक तीन अंक सब सीख लेंगे, पहले दो अंक वाली संख्या। देखिए ये स्क्वायर जो है वो कैलकुलेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है। ज्यादातर बच्चे यहाँ पे टाइम बहुत लगा देते हैं, मतलब जो चीज 10 मिनट 10 सेकंड में करना है वो चीज दो, दो मिनट में, डेढ़ मिनट में, एक मिनट में करते हैं, टाइम वेस्ट हो जाता है। आज हम आपको फुल मैजिक ट्रिक के थ्रू स्क्वायर काउंट करने के लिए बताएंगे बिना पेन और पेपर का। सभी लोग लाइव आ चुके हैं, शुरुआत करें क्लास की। चलो शुरू करते हैं। ऑटोमेटिकली स्टूडेंट धीरे धीरे लाइव आ जाएंगे हमारे साथ, मुझे पता है ये बैच बहुत ही शानदार है। दो अंक वाली संख्या पहले हम टाइप वन में देखेंगे, ठीक है। टाइप वन में जब इकाई अंक पर, देखिए टाइप बाय टाइप बना रहे हैं, इकाई अंक पर क्या हो, जीरो हो। जब इकाई अंक पर शून्य हो तब कैसे हम वर्ग ज्ञात करेंगे। Now let's start the solution. जैसे मानकर चलिए 10 का स्क्वायर, 20 का स्क्वायर, 30 का स्क्वायर, 50 का स्क्वायर, कुछ भी लिख सकते हैं आप, 60 का स्क्वायर, 70 का स्क्वायर, 80 का स्क्वायर, एक सौ दस का स्क्वायर, एक सौ बीस, कहिएगा सर ये दो अंक था, ये तो तीन अंक है, कोई दिक्कत नहीं है। 130 का स्क्वायर, यहां तक हमने लिख डाला है। सभी लोग लाइव आ चुके हैं, जल्दी जल्दी से शुरुआत करें। चलिए देखिए, अब फुल मैजिक ट्रिक के थ्रू हम स्क्वायर काउंट करने के लिए बताएंगे बिना पेन और पेपर। सब जगह क्या कॉमन है? कहेंगे सर जी सब जगह एक ही कॉमन है कि सबके लास्ट में जीरो लगा हुआ है। कॉमन यही है कि सबके लास्ट में जीरो लगा हुआ है, तो आप क्या करो कि कुछ देर के लिए जीरो को इग्नोर कर दो। अब बताओ यहां पर क्या है? कहेंगे सर जीरो को इग्नोर करेंगे तो एक का स्क्वायर एक हो गया, दो का स्क्वायर सर जी चार हो गया, तीन का स्क्वायर नौ हो गया, पांच का स्क्वायर पच्चीस हो गया। हमने क्या कर दिया, जीरो को कुछ क्षणों के लिए इग्नोर कर दिया। क्या कर दिया? इग्नोर कर दिया। तो एक का स्क्वायर एक, दो का चार, तीन का नौ, पांच का पच्चीस। अब देखो यहां सिंगल जीरो है तो सिंगल के जगह डबल बैठाइए।
मतलब जहाँ एक है उसका दुगना करेंगे, अगर दुगना रहेगा तो चार गुना करेंगे, मतलब दो ज़ीरो रहेगा तो दो चार ज़ीरो कर देंगे, तीन ज़ीरो रहेगा तो छह ज़ीरो। अभी आगे देखिएगा, दो का स्क्वायर चार और एक ज़ीरो है तो डबल ज़ीरो, तीन का स्क्वायर नौ, एक ज़ीरो है तो डबल ज़ीरो, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और एक ज़ीरो है तो डबल ज़ीरो। देखिए छह का स्क्वायर छत्तीस और यहाँ सिंगल है तो डबल बैठाइए, सात का स्क्वायर उनचास सिंगल है तो डबल बैठाइए, आठ का स्क्वायर चौसठ सिंगल है तो डबल। अब देखिए 110 में एक ज़ीरो है बाकी ग्यारह है, तो पहले ग्यारह का स्क्वायर करिए, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, सिंगल है तो डबल। कहिए सर ये सब तो बच्चों वाला काम है, मुझे पहले से ही पता है। अभी टाइप बाय टाइप बढ़ने तो दीजिए, बहुत कुछ सीखेंगे आज के क्लास में। बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस सिंगल है तो डबल ज़ीरो, और तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर सिंगल है तो डबल ज़ीरो। अच्छा मान लीजिए कि कहीं रहे, कहीं इस तरह का भी प्रश्न आ जाए, सौ का स्क्वायर, हजार का स्क्वायर और दस हजार का स्क्वायर, मान लीजिए अगर कभी आ जाता है, बहुत ही आसान है, एक का स्क्वायर एक और यहाँ दो ज़ीरो है तो चार ज़ीरो लगा दीजिए, एक का स्क्वायर एक, तीन ज़ीरो है तो आप छह ज़ीरो लगा दीजिए, एक का स्क्वायर एक और यहाँ चार ज़ीरो है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ज़ीरो लगा दीजिए। This is the right answer of this question. समझ में आ चुका है, ये बेसिक था, अभी खत्म नहीं हुआ है, अभी हमने तो सही ढंग से शुरुआत भी नहीं किया है। अगर आप सोच रहे हैं कि इतना ही सर बताएँगे तो टेंशन मत लीजिए, आपको बिना पेन उठाए किसी भी तरह का संख्या का वर्ग ज्ञात करने के लिए आज हम बताएँगे। मतलब आज का हमारा टॉपिक है find the square without any pen, without any paper, with short trick, ठीक है, average four to five second. Clear? आगे बढ़े। Now let's start the type. Type one clear, ये आसान है, ये हर बच्चा जानता है जी, ये हर स्टूडेंट का ये बेसिक है, ये तो पूछने की कोई बात। अब आइए टाइप टू में प्रवेश करते हैं। अब देखो कुछ नया सीखेंगे आप हमारे से, लगेगा कि भाई राहुल सर ने कुछ अच्छा बताया, कुछ स्पेशल बताया है, और इस इनके साथ जुड़ने के साथ जो है एक नई ऊर्जा का संचार आपके अंदर जा रहा होगा, ठीक है। टाइप टू, पहला सवाल, पहले देखो पहला टाइप हमने क्या पढ़ा, पहला टाइप हमने पढ़ा कि इकाई अंक पर जीरो। अब हम टाइप पढ़ेंगे कि इकाई अंक पर, ठीक है, इकाई अंक पर, इकाई अंक पर पांच हो, ठीक है, तब कैसे स्क्वायर निकालेंगे। देखिए ये जो ट्रिक मैं आपको बता रहा हूं ये जीवन भर चलते रहेगा और जीवन भर याद रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो जब इकाई अंक पर क्या हो, पांच हो, सभी आ चुके हैं लाइव, बहुत बढ़िया। इकाई अंक पर क्या हो जी, पांच हो। जैसे में पंद्रह का स्क्वायर, देखिए शॉर्ट मैजिक ट्रिक बता रहे हैं आपको, पच्चीस का स्क्वायर, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ, पचहत्तर, पचासी, पंचानवे, ये तीन अंक में भी आ गए, एक सौ पाँच, एक सौ पंद्रह, एक सौ पच्चीस, काफ़ी है। पहले इतना सीख तो जाए। शुरू करें, नाउ लेट स्टार्ट. देखो फ़र्स्ट टाइप पे क्या आपने देखा? फ़र्स्ट टाइप में आपने देखा सब कॉमन है, सबके इकाई अंक पर ज़ीरो है, राइट? रेडी? हाँ सब लोग रेडी है ना? हाँ, फ़र्स्ट टाइप में आपने क्या देखा? सबके इकाई अंक पर ज़ीरो है। सेकेंड टाइप में आप क्या देख रहे हैं? सर जी सबके इकाई अंक पर पाँच है, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ, पचहत्तर, पचासी, पंचानवे, सबके इकाई अंक पर पाँच है। एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। पहले जो आपको इकाई अंक पर दिख रहा है पाँच, आप उसका स्क्वायर करिए। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस। अब कहिएगा सर ये पच्चीस पच्चीस ही करवाते रहिएगा या कुछ सॉल्व भी करके बताइएगा। अब देखिए ये कॉमन वाला तो हो गया पाँच का स्क्वायर पच्चीस, इसके अलावा और क्या है यहाँ पर? कहेंगे सर इसके अलावा एक है। आप बताइए कि गिनती में एक के बाद क्या आता है? कहेंगे सर ये क्यों पूछ रहे हैं, ये तो सबको पता है एक के बाद दो आता है। उन दोनों को आपस में गुना करिए, दो एक कम दो, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, और ये अब क्या बच गया सर जी? अब बचा दो। आप बताइए दो के बाद गिनती में क्या आता है? उसके बगल में क्या क्या लिखा हुआ है उससे मैं नहीं मतलब है, दो के बाद गिनती में क्या आता है? कहेंगे सर तीन आता है। दोनों को गुना कर दीजिए, दो तिया छह, पांच का स्क्वायर पच्चीस, इसके बाद क्या बच रहा है? पांच के बाद सर जी तीन बच रहा है। तीन के बाद गिनती में सर तीन के बाद गिनती में चार आता है, चार तिया बारह, पांच का स्क्वायर पच्चीस और चार के बाद गिनती में बगल वाले से हमको कोई मतलब नहीं, वो अलग बात है, सौभाग्य है कि चार के बाद पांच ही आ रहा है बगल में भी, पर उससे कोई मतलब नहीं। चार के बाद गिनती में पांच, पांच बीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस और पांच के बाद इधर वाले पर ध्यान देंगे, पांच के बाद गिनती में छह, छह पच्चे तीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस और छह के बाद गिनती में छह के बाद सात, सात छक बयालीस, ठीक है, पांच का स्क्वायर पच्चीस, सात के बाद गिनती में, मतलब इसको जो है ना, इसको आने वाली अगली संख्या में, जो गिनती में अगली संख्या आती है उससे सब गुना करना है। आठ है तो आठ सत्ते छप्पन, पांच का स्क्वायर पच्चीस और ये आठ है, आठ के बाद गिनती में नौ आता है, नौ अठी बहत्तर, पांच का स्क्वायर पच्चीस और ये नौ है, नौ के बाद गिनती में दस आता है तो दस नमा नब्बे, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, ये दस है और दस के बाद गिनती में ग्यारह आता है, ग्यारह दहे के एक सौ दस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और ये ग्यारह है, ग्यारह के बाद गिनती में बारह आता है, बारह गुने ग्यारह करके देखिएगा एक सौ बत्तीस आएगा। ये हमारा रोज का काम है, आप करके जरूर देखिए। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और ये बारह है, और बारह को किससे गुना करना है, तेरह से, तेरह गुने बारह, तेरह दे एक सौ तीस, तेरह दूनी छब्बीस, एक सौ छप्पन। एक बार बताइएगा, फीडबैक दीजिएगा कैसा रहा, गुड बेटर या बेस्ट, जल्दी से फीडबैक दीजिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। वेट कर रहे हैं आपके फीडबैक का। चलिए एकदम बेस्ट वाला फीडबैक मिला नहीं, सीख रहे हैं कुछ आज, मजा आ रहा है, नई ऊर्जा का संचार आज फिर से हो रहा होगा आपके अंदर। अब आइए तीसरे टाइप की ओर, टाइप थ्री, ठीक है। किसी भी, किसी भी दो अंक वाली, किसी भी दो अंक वाली संख्या का वर्ग, मतलब किसी भी दो अंक का स्क्वायर निकाल सकते हैं। अच्छा, ये बैच साढ़े नौ बजे से है, बिल्कुल लाइव रहिए आप समय अनुसार। अगर एक आध दिन कभी छुट्टी भी मिल जाए तो आप लोग इग्नोर मत किया करिए। छोटा सा आप लोगों से अनुरोध है कि रेगुलरिटी बना के रखिए, रियलिटी के साथ साथ रेगुलरिटी भी बहुत ज़रूरी है। हाँ बहुत बढ़िया सतीश यादव, thank you, शुक्रिया। और खुश होंगे आप अंदर से कि चलो ये बैच हमने ज्वाइन कर लिया, और यकीन है कि आप पे कि आपके थ्रू और भी बच्चे इस बैच में और भी आपके फ्रेंड सर्कल में इस बैच में ज्वाइन होंगे। ये मुझे भरोसा है आप लोगों के ऊपर, क्योंकि जिस लेवल का मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल जीरो से हीरो तक बनाने का सफ़र ये जो जारी किया है हमने, सफलता बैच, जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा हमारे ड्रीम क्लासेस के ऑफिशियल एप्लीकेशन पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जो बच्चे यूट्यूब के माध्यम से इस वीडियो को देख रहे हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बैच का नाम, एप्लीकेशन का नाम ड्रीम क्लासेस ऑफिशियल, और उसके ऊपर सबसे ट्रेंडिंग बैच जो मैथ और रीजनिंग का है for for all competitive exam, सफलता बैच जरूर ज्वाइन करिएगा, जो अभी तक नहीं ज्वाइन किया। अभी तो बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं एप्लीकेशन पे, ठीक है। किसी भी दो अंक वाली संख्या का वर्ग, कोई भी संख्या उठा लीजिए, छोटे छोटे पहले उठाते हैं, बारह का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर, तेईस का स्क्वायर, सत्ताईस का स्क्वायर, कुछ भी लिख लीजिए, बत्तीस का स्क्वायर, छत्तीस का स्क्वायर।
तैतालीस का स्क्वायर, छप्पन का स्क्वायर, उनचास का स्क्वायर, बावन का स्क्वायर, चौहत्तर का स्क्वायर, तिरासी का स्क्वायर, बिरानवे का स्क्वायर, पंचानवे का स्क्वायर। चलिए, इतने सारे प्रश्न, हाँ जी पूजा मक्कड़, इतने सारे प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है और हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, find the square without any pen, without any paper, in short trick. बारह का स्क्वायर। देखिए मैं थोड़ा सा पहले एक जूम करके पहले सिखाना चाहूंगा आपको, क्योंकि ऐसे नहीं बन जाएगा ये। देखिए मैं एक छोटा सा सवाल ले लेता हूँ, सिंपल सा, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर, ठीक है, ठीक है, पहले सीखो फिर उस पेज पर फिर से आएंगे हम लोग। ट्वेंटी थ्री के स्क्वायर में आप इसको ए मानो, इसको बी मानो और इसको सी मानो, बस। देखो जितना समय सीखने में लगेगा उतना ही मजा है, एक बार सीखोगे फिर बहुत मजा है। इसको ए मानिए, इसको बी मानिए, इसको सी मानिए। अब आप क्या करिए कि एक ट्रिक आता है जी, ये वाला ट्रिक, ठीक है। देखो कैसे, पहले बी का स्क्वायर करना है, फिर ए बी सी करना है, फिर ए का स्क्वायर करना है। ये पहला स्टेप है, ये दूसरा स्टेप है और ये तीसरा स्टेप है। देखिए कैसे, बहुत आसान है। पहले बी का स्क्वायर, बी कौन सा है, बी है तीन, ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर चाहिए, आप समझ चुके हैं, मैं यहां पर लिख देता हूं ट्वेंटी थ्री के स्क्वायर में, ठीक है, ये ए है, ये बी है और ये सी है। यहाँ पे मैं अच्छे से कर देता हूँ, ये बस ये समझने वाली चीज़ है। यहाँ पे हमें चाहिए ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर। Now हमने क्या बोला, पहले हमने बोला, देखो इधर से चलेंगे, बहुत राउंड करके चलिए इस तरह से। एक बार सीखने में जितना समय लग जाए, एक बार सीखोगे फिर पूरी जिंदगी आप हमें याद रखोगे। पहले कहा रहा है कि बी का स्क्वायर करिए, बी कौन सा है जी, बी है ये तीन, तीन का स्क्वायर नौ। देखो सिंपल मैं बताता हूं, पहले इसका square one time one digit, एक बार में एक संख्या लिखना है, फिर तीनों का गुना, फिर इसका स्क्वायर। आसान है, पहले इसका स्क्वायर फिर तीनों को गुना, है ना, ए बी सी, पहले लास्ट वाले का स्क्वायर, फिर तीनों का गुना, फिर पहले का square. One time one digit, one time one digit, एक बार में एक अंक ही लिख सकते हैं। नाउ तो पहले इसका स्क्वायर करना है, तीन का स्क्वायर नौ, कोई दस के बाद ना पहचा जाएगा, फिर तीनों को गुना, दो तिया छह, छह दूनी बारह, दो तिया छह और इसको भी गुना करना है, दो तिया छह दूनी बारह, हाथ में रहा एक क्योंकि हमने लिख दिया है clearly, one time one digit. अब हम इसका स्क्वायर करेंगे, दो का स्क्वायर चार और हाथ में एक था।
अभी और सीखिए, फोर्टी फोर्टी थ्री, कोई भी अच्छे अच्छे अभी छोटे छोटे प्रश्न सीखो, ज़्यादा बड़ा नहीं वरना कंफ्यूज। पहले इसका स्क्वायर देखिए बहुत आसान तरीके से, पहले इसका स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, फिर तीनों का गुना, इसको इसको और इसको, तीन का स्क्वायर नौ हो गया, चार तिया बारह दूनी, इन तीनों को गुना, इसको इसको इसको, सबको गुना करना है, ठीक है। तो चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, हाथ में रहा दो, फिर इसका स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह और हाथ में दो था, अठारह उनचास। एक बार बोलिए कितना परसेंट सीखे हैं? बहुत बढ़िया, सतीश यादव ने बहुत अच्छे कमेंट्स कर, करे हैं। अच्छा बताइए कितना परसेंट समझ में आया? नहीं तो एक आध सवाल और, एक आध सवाल और, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा जो लास्ट में पांच वाला है ना, उसको इस रूल से भी बना सकते हैं और उस रूल से जो टाइप टू का रूल हमने बताया। कितना परसेंट समझे, वरना कुछ और करते हैं, कुछ और सिखाते हैं, एक दो प्रश्न और। देखो कुछ और लेते हैं, तिरपन का स्क्वायर, कुछ भी ले लीजिए ना, बावन ही ले लीजिए, बावन का स्क्वायर, पहले इसका स्क्वायर, मैं पेन का कलर चेंज कर लूँ ताकि सीखने में, पहले इसका स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार, फिर तीनों को गुना, इसको, इसको और इसको, पांच दूनी दस दूनी बीस के जीरो, हाथ में दो, अब फिर इसका स्क्वायर, पांच का स्क्वायर पच्चीस और हाथ में दो था, टू सेवन जीरो फोर। क्या बात है, रमेश, सत्यम, इंद्रजीत, रिया, नंदनी, ज्ञानदेव प्रसाद, एकता, बबीता जी, अखिल, सतीश, शुक्रा, पूरन, जो भी है अच्छा नाम है, ओमकार, क्या बात है, बहुत बढ़िया, सत्यम, इंद्रजीत भाई 99.99 आप आंसर दे रहे हो, यानी एक परसेंट का 0.01% राहुल सर से कहाँ चूक हो गई, जरा बताएंगे आप हमें। ठीक है, कोई नहीं, दो चार प्रश्न करेंगे तो आ जाएगा ना। ये मसाला मैंने आप ही के लिए तैयार कर रखा था, आप सोच रहे होंगे कि सर ने, सर खुद बताएंगे ना, मैंने आपके लिए रखा है ये, कहेंगे तो फिर हम भी बता देंगे लास्ट में। वैसे ये मसाला आप ही के लिए है, शुरू हो जाइए, शुरू हो जाइए, ये आपके लिए बनाइए, इसको इसको बनाइए और प्रैक्टिस करिए, अपने आप को निखारिए, ठीक है, अपने आप को यहां से निखारिए और एक नई ऊर्जा का संचार अपने अंदर लाइए। जल्दी जल्दी बनाइए, वेट कर रहे हैं आप लोगों का, फटाफट। कुछ शायरी आपके लिए, बहुत दिन हो गया था। कहा गया है कि काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, हर कदम चलो ऐसा कि निशान बन जाए। काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। और कहा गया है कि यहाँ ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है। आपको भी पता है कि ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है, ज़िंदगी जियो इस कदर कि एक मिसाल बन जाए। ज़िंदगी जियो इस कदर कि एक मिसाल बन जाए। हमारे मुँह में तो एक ही मोटिवेशनल शायरी आती है कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। और इस बैच के ऊपर मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ। ये जो सफलता बैच है भाई, देखो ये कितना इंपॉर्टेंट है। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। सफलता भी उन्हें ही हासिल होती है, सफलता भी उन्हें ही हासिल होते हैं जो वक्त और हालात पर कभी रोया नहीं करते। ठीक है, जो वक्त और हालात पर कभी रोया नहीं करते। चलिए रेडी, मैं ही कर देता हूँ। नहीं क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो मैं करता हूँ, आप लोग भी करना। बारह का स्क्वायर तो हमें ऐसे ही पता है एक सौ चौवालीस होता है, लेकिन अगर रूल के हिसाब से बना है कि नहीं सर, अब आपने रूल बताया तो रूल भी, हालाँकि छोटे छोटे प्रश्न, एक सेकंड, ठीक है। चलिए तो रूल के हिसाब से करिए, पहले इसका स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार, फिर तीनों को गुना, दो एक कम दो दूनी चार, और हाथ में कुछ नहीं, एक का स्क्वायर एक, छह का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में तीन, छह एक कम छह, छह दूनी बारह, और हाथ में तीन था, बारह तीन पंद्रह, अभी हाथ में एक है, एक का स्क्वायर एक और हाथ में एक है, दो सौ छप्पन, ठीक है। तीन का स्क्वायर नौ, तीन दूनी छह दूनी बारह, हाथ में एक, और दो का स्क्वायर चार, चार और एक पाँच, ये मैंने ऑलरेडी बता भी दिया, फिर भी। सात का स्क्वायर उनचास, अभी सात का स्क्वायर उनचास, हाथ में रहा चार, सात दूनी चौदह, चौदह दूनी, देखिए सात दूनी चौदह, चौदह दूनी मतलब तीनों को गुना करना होता है सेकंड स्टेप में, सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, और अट्ठाईस चार, सात का स्क्वायर उनचास के नौ, हाथ में चार, सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस, अभी हाथ में तीन है, दो का स्क्वायर चार और हाथ में तीन था, चार तीन सात, सात सौ उनतीस। <clears throat> दो का स्क्वायर चार, तीन दूनी छः दूनी बारह, हाथ में रहा एक, तीन का स्क्वायर नौ, नौ और एक दस, छः का स्क्वायर छत्तीस, ठीक है, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, राइट, छः का स्क्वायर छत्तीस और हाथ में रहा तीन, और छः तिया अठारह, अठारह दूनी छत्तीस और हाथ में तीन था, छत्तीस तीन उनचालीस, अभी भी हाथ में तीन है, तीन का स्क्वायर नौ, नौ तीन बारह, बारह सौ छियानवे आ रहा है सबको।
मानसी प्रिया, हाँ जी, वेरी गुड मॉर्निंग। वैभव, बहुत बढ़िया। देखो तीन का स्क्वायर नौ, हाथ में कुछ नहीं क्योंकि हाथ में तभी रहेगा जब दस से ऊपर जाएगा। चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, तीन का स्क्वायर नौ, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, अभी हाथ में दो, चार का स्क्वायर सोलह, <clears throat> सोलह दो अट्ठारह उनचास, आया है किसी का अठारह उनचास? हाँ या ना? अरे अभी हमसे भी पीछे हैं आप लोग, क्या बात है, बड़ा स्लो चल रहे हैं आप लोग। बताइए, तीन का स्क्वायर नौ, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, हाथ में रहा दो, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह दो अट्ठारह उनचास, <clears throat> छः का स्क्वायर छत्तीस, <clears throat> हाथ में रहा तीन, ठीक है, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, छः पच्चीस तीस दूनी साठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, छः पच्चीस तीस दूनी साठ, साठ और तीन तिरसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, हाथ में रहा तीन, छः पच्चीस तीस दूनी साठ और तीन तिरसठ, हाथ में रहा छः, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस और छः इकतीस, सही है, इकतीस छत्तीस, अठारह उनचास तक आ चुका है जी ज्ञानदेव। चलिए नौ का स्क्वायर इक्यासी, ठीक है, नौ का स्क्वायर इक्यासी, हाथ में रहा आठ, नौ का स्क्वायर इक्यासी, हाथ में रहा आठ, नौ चक छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, ठीक है, नौ चक छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर आठ अस्सी, अस्सी के जीरो, हाथ में रहा आठ, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह आठ चौबीस जीरो एक। अरे एक ने इकतीस छः लिखा है, गलती हो गया क्या हमारा? चलो इकतीस छत्तीस होगा ना, ज्ञानदेव ने इकतीस छः लिखा है, नहीं ज्ञानदेव इकतीस छत्तीस होगा। दो का स्क्वायर चार, पाँच दूनी दस दूनी पाँच दूनी दस दूनी बीस, पाँच दूनी दस दूनी बीस के जीरो, हाथ में रहा दो, पाँच का स्क्वायर पच्चीस दो सत्ताईस सौ चार, ये सेवेंटी फोर है ना, हाँ सेवेंटी फोर है मेरे हिसाब से। चार का स्क्वायर सोलह, <clears throat> चार का स्क्वायर सोलह, सच्चा अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन और एक संतावन, हाथ में रहा पाँच, चार का स्क्वायर सोलह, हाथ में रहा एक, सच्चा अट्ठाईस दूनी छप्पन, छप्पन और एक संतावन, अभी हाथ में पाँच, सत सत्ते उनचास पाँच, चौवन छिहत्तर। तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ और तीन का स्क्वायर नौ हो गया, आठ तिया चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, अड़तालीस के आठ, हाथ में रहा चार, और आठ का स्क्वायर चौंसठ चार अड़सठ नवासी। देखो कर तो बिल्कुल सही रहे, सही है ना, गलत गलत भी कर रहे हैं सब लोग। चौहत्तर का उंच।
देखो गलत नहीं करिए, अब चौहत्तर में चार का स्क्वायर सोलह, हाथ में रहा एक, सच्चा अट्ठाईस दूनी छप्पन, एक संतावन, हाथ में रहा पाँच, और सात का स्क्वायर उनचास, और हाथ में पाँच भी था, उनचास पाँच चौवन भी तो करिएगा। तीन का स्क्वायर नौ, <clears throat> आठ तीन चौबीस, दूनी अड़तालीस, या आठ, हाथ में रहा चार, और आठ का स्क्वायर चौंसठ चौंसठ। अच्छा ये कितना है? ये नौ लिखा है मैंने सिर्फ, <clears throat> ये बिरानवे होना चाहिए। अच्छा कोई बात नहीं, इसको मैं मिटा देता हूँ, चलो कोई बात नहीं, यहाँ करते हैं। देखो इसको इस रूल से भी बना सकते हैं और उस रूल से भी कि इकाई अंक पर पाँच है तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, और नौ के बाद दस होता है तो दस नंबर नब्बे। और इस रूल पे भी बनाइएगा जो हमने ऊपर बताया है, दोनों सेम कंडीशन है, सेम तरीके से समझ में भी आएगा। चलिए क्लियर माने आज के क्लास को। आ, यहाँ तक बिल्कुल समझ में आ चुका है। जिस स्टूडेंट ने, आपके दोस्त ने, आपके भाई ने, आपके फ्रेंड सर्किल ने, में से कोई जो है, अगर अभी तक उन्होंने सफलता बैच नहीं लिया है, अगर आप मुझसे लंबा जर्नी, आप मुझसे एक साल तक पूरा लंबा पढ़ना चाहते हैं तो सफलता बैच ज्वाइन करिए। आप यूट्यूब पे हमारा कोई भी वीडियो देखिए, नीचे एप्लीकेशन का लिंक जरूर रहता है, ठीक है, तो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए और सफलता बैच ज्वाइन करिए। और हाँ, आ, ये बैच बहुत जल्द इसका एडमिशन बंद हो जाएगा, ठीक है, आ, क्योंकि सीटें धीरे धीरे फुल होती जा रही है, तो एडमिशन उम्मीद है कि बहुत जल्द बंद कर दिया जाएगा। तो आपके जो भी दोस्त हैं, ऐसा नहीं कि वो छूट जाए सफलता बैच, तो उनको बोल दीजिए कि ज्वाइन कर लो, ठीक है, एडमिशन बंद हो जाएगा। डेमो क्लासेस भी खत्म हो चुकी है लगभग में, तो आपके जो भी दोस्त हैं दो, दो तीन दिन में एडमिशन में भी, I am not sure कि मे बी वो बंद हो सकता है एडमिशन, तो उनको बोलिए, ठीक है, क्योंकि सीट है नहीं अवेलेबल, जो सीट होता है वो लिमिट होता है एप्लीकेशन के अंदर, 400, 500, 1000 लिमिट सीट है, तो लगभग 500 स्टूडेंट का एडमिशन लगभग में होने वाला है, फिर ऑफर ख़त्म, एडमिशन बंद, ठीक है। तो आज के क्लास को हम यही रहने देते हैं, इतना काफ़ी है, इतना आप अच्छे ढंग से करिए। अगर किसी का कोई डाउट है तो वो पूछेगा।